है कि सुप्रीम कोर्ट ने जो दोनों निर्णय लिए हैं वो तमाचे हैं उन लोगों के जो निरंकुशता से सरकार चलाना चाहते हैं। और इस सरकार को यह समझना चाहिए कि जिस प्रकार से श्रीलंका में जनता ने विद्रोह कर दिया था, आपके पड़ोस में पाकिस्तान में विद्रोह हो रहा है, भगवान न करे वैसा विद्रोह हिंदुस्तान में हो, हम लोग गांधी का देश हैं। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र का जो निर्णय लिया है वो इतना स्पष्ट है। उन्होंने कहा कि राज्यपाल ने संवैधानिक निर्णय नहीं था, सभापति का संवैधानिक निर्णय नहीं था, व्हिप उनकी चलती है जो पार्टी का कार्य प्रणाली है, जो विधानमंडल का नेता है वो वाला व्हिप इसमें लागू नहीं होता। इनडायरेक्टली उन्होंने सभापति को कह दिया कि आप उनका व्हिप मानेंगे जो कि पार्टी का व्हिप है। इसका माने उन्होंने सभापति को इनडायरेक्ट मैसेज दे दिया कि पहले आपने जो निर्णय लिया वो अनैतिक था, वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल था और ये संविधान के हित में है कि आप, क्योंकि हम निर्णय और गांधीवादी हैं, लेकिन अगर इस प्रकार से जैसे दिल्ली की सरकार को दमन करके और लेफ्टिनेंट गवर्नर जो अपॉइंटेड आदमी है वो सरकार माना गया जो हाईकोर्ट ने निर्णय लिया था और चुनी हुई सरकार जो है वो आंसरेबल है जनता के लिए और अधिकार दे दिए थे गवर्नर को, सुप्रीम कोर्ट ने उसमें भी थप्पड़ मारा है कि जो चुना जाएगा, जिसको पांच साल के बाद जनता के पास जाना है, उसी के पास अधिकार होंगे, उसी के पास कर्तव्य होंगे। और सभापति को महाराष्ट्र के एक क्लियर मैसेज दिया है सुप्रीम कोर्ट ने कि अगर आप संविधान को मानते हैं, हमने निर्णय दे दिया तो आपको व्हिप वो मानना पड़ेगा जो पार्टी का व्हिप होगा, विधानमंडल का व्हिप आपको नहीं मानना है। सुप्रीम कोर्ट ने अपना निर्णय स्पष्ट दे दिया है। और अगर अपने लोकतंत्र को हाथ में सभापति रखना चाहते हैं और BJP रखना चाहते हैं तो उसका दंड जनता देगी और जनता का निर्णय परसों आ जाएगा और उसके बाद वही निर्णय महाराष्ट्र के अंदर होगा, पूरे देश में होगा। तो लोकतांत्रिक परिवहनों का निर्वहन अगर सरकार को करना है तो वहां पे रेस्टोर करें उद्धव सरकार को, और उसमें चीफ जस्टिस का निर्णय बिल्कुल ठीक है, जो बेंच का निर्णय है बिल्कुल ठीक है, क्योंकि यह अधिकार सभापति का है और सभापति संवैधानिक निर्णय लें और सरकार को, उद्धव ठाकरे को रिस्टोर करें।
राहुल गांधी की तारीफ में कसीदे गढ़ते हुए भी नजर आ रहे हैं।
देखिए राजीव जी, अगर आपने बुलफाइट गेम देखा हो तो बुलफाइट में जब बुल जो है किसी एक तरफ की जाता है तो दूसरा आदमी लाल झंडा दिखा के उसको अपनी तरफ डाइवर्ट करता है। यही बोम्मई साहब ने किया है। मोदी जी के तरफ आक्रमण ना हो, उन्होंने कहा 200% जीतेंगे, इसका मतलब आक्रमण मुझ पे करो और हारेंगे तो मेरी वजह से हारेंगे। अब आइए दूसरी बात पर। देखिए, जनता का और सरकारी अधिकारियों का जो मनोविज्ञान होता है वो एक तरह का होता है। और जो कल अमलेंदु जी ने कहा था कि शक है कि ईवीएम में गड़बड़ी ना हो, एक चीज का ध्यान रखिए कि ये वो स्टेट है जहां लड़ाई जो है वो बिल्कुल एक तरफा नहीं है, बिल्कुल बराबर की लड़ाई है, बल्कि बर, लोग कह रहे हैं बराबर की लड़ाई है, मेरे हिसाब से तो एक तरफा लड़ाई है, congress जीत रही। खैर, सरकारी अधिकारी अगर आप एक सर्वे ये कराएं, ये डाटा मंगाएं कि सीधा रमैया साहब के यहां और डी के शिवकुमार के यहां कितने सरकारी अधिकारी विजिट करने गए हैं और बोम्मई साहब के यहां कितने विजिट करने गए हैं, आपको एग्जिट पोल मिल जाएगा।
आप एक चीज का एग्जाम्पल लीजिए राजीव जी, ब्रजभूषण शरण सिंह के घर के सामने से मेरी गाड़ी गुजरी, उनके घर के बाहर एक आदमी नहीं है और जंतर मंतर में भीड़ लगी है। ये वही ब्रजभूषण शरण सिंह हैं जिनके घर में हजारों की भीड़ हुआ करती थी। तो भीड़ ने अपना मंतव्य और अपनी साइकोलॉजी समझ ली कि अब हमें बेटियों के साथ खड़ा होना है, ब्रजभूषण शरण सिंह के साथ नहीं खड़े होंगे। यही सरकारी अधिकारी जो कल तक दरबारी बने होते थे और बोम्मई साहब के दरवाजे पे खड़े होते थे, अब ये जाकर सीधा रमैया के यहां और डीके शिवकुमार के हाजिरी बजा रहे होंगे। और अब ईवीएम में गड़बड़ी अगर कोई नहीं कर पाएगा, क्योंकि गड़बड़ी जो कराई जाती है वो सरकारी अधिकारियों के माध्यम से कराई जाती है। अब जो दूसरा प्रश्न है, देखिए एग्जिट पोल एक चीज बड़ा अच्छा इंडिकेट कर रहा है, ये अब इलेक्शन जो है कर्नाटका से बाहर भी चला गया है। चाहे आपने कहा कि कोस्टल कर्नाटका की बात थोड़ी सी आपने अलग बताई, जो आपका बेंगलोर एरिया है उससे थोड़ा सा आपको लगा फाइट हो रही है, लेकिन जो महाराष्ट्र से लगा हुआ क्षेत्र है और जो तेलंगाना से लगा हुआ क्षेत्र है, इसका मतलब यह है कि अब ये लड़ाई जो है केवल कर्नाटका की नहीं है, महाराष्ट्र और तेलंगाना भी ये आवाज दे रहे हैं कि 2024 में और विधानसभा इलेक्शन में हम क्या करने वाले हैं। पूरे देश की फिजा बदल गई है। देखिए, तब तक आपकी, मैंने एक बार आपके प्रोग्राम में कहा था, एक होता है बी गुड अप्रोच, एक होता है बी स्ट्रॉन्ग अप्रोच, एक होता है implicit bargaining approach. Be strong approach की सबसे बड़ी कमजोरी ये होती है, जब तक नेता सशक्त होता है लोग उसकी छाया में चुपचाप बैठते हैं, और जिस दिन नेता कमजोर होता है सब उस पर झपट पड़ते हैं। शेर जब मरता है, आपने देखा होगा, शेर पे गीदड़ हमला करते हैं क्योंकि शेर कमजोर हो जाता है। आज के तारीख में जो आपने हिमाचल में देखा था, जो आपने कर्नाटका में देखा था, जो आप मध्य प्रदेश में देख रहे हैं आज की तारीख में, लोग छोड़ रहे हैं BJP और congress में जा रहे हैं। विद्रोह की स्थिति है मध्य प्रदेश के अंदर, और यही स्थिति राजस्थान में है, जहां पे यह स्थिति है कि अगर पायलट पंद्रह आदमी को छोड़ेंगे तो चालीस आदमी लेके BJP का एक गुट जो है वो congress में चला जाएगा। तो वास्तविकता में पूरे देश में जब तक आपका डंका बज रहा था तब तक आपका डंका बज रहा था। सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर मैसेज दिया है, और बल्कि एक क्रूड एग्जाम्पल दूंगा, बल्कि मैं अमलेंदु जी का संशय दूर करने के लिए एक छोटी सी किस्सा सुनाता हूं। एक बार थाने में एक थानेदार साहब जो हैं वो बैठे हुए थे सोफे में, और पीछे एक कांस्टेबल जो था वो हाथ पीछे करते थे, काजू उठाते थे और खाते थे। पीछे उन्होंने हाथ किया, काजू गायब हो गया, प्लेट गायब हो गई, कांस्टेबल गायब हो गया। उन्होंने कहा क्या हो गया, काजू क्यों नहीं खिला रहा? उसने कहा साहब आपका ट्रांसफर ऑर्डर आ गया है। अब ट्रांसफर ऑर्डर आया, अब आपको काजू कौन खिलाएगा? तो ये स्थिति है सरकार की भी। अगर जनता को, सरकारी अधिकारियों को यह मैसेज मिल गया कि अब ट्रांसफर ऑर्डर जनता ने जारी कर दिया है, उनकी दरबारी कहीं और शुरू हो जाएगी। और दूसरा एक क्रूड एग्जाम्पल देता हूं, कृपा करके आपके श्रोता इसको अन्यथा न ले। जो सुप्रीम कोर्ट का निर्णय है, मैं प्रशांत जी की बात का एक सहमति इसमें जरूर करता हूं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के अपने हाथ बंधे हुए थे इसलिए कुछ नहीं कर पाया। सगाई अवैध है, लड़के ने जो लड़की को लेके भगा ले गया, जबरदस्ती भगा के ले गया, सगाई अवैध है, शादी भी अवैध है, लेकिन हनीमून वैध है। ये स्थिति कुछ इस प्रकार की अन्यथा न लें, लेकिन वास्तविकता में जो क्रूड एग्जाम्पल है, अरे भाई अगर दोनों चीजें अवैध हैं तो जो वहां के सभापति महोदय हैं, विधानसभा के अध्यक्ष हैं, अगर उनमें थोड़ी भी गैरत बाकी है, थोड़ी भी, सुप्रीम कोर्ट नहीं कर सकता था, मैं सिंह साहब की बात से सहमत हूं, सुप्रीम कोर्ट नहीं कर सकता था, लेकिन अगर जरा भी गैरत बाकी है, दो दिन के अंदर निर्णय लें, उनको अवैध घोषित करें और उद्धव ठाकरे को शासन में बिठा दें, तब तो BJP फाइटिंग चांस में रहेगी। अगर उद्धव ठाकरे के साथ अभी भी अनैतिक कार्य हुआ और उनको सत्ता में नहीं आने दिया गया, जनता बदला लेगी। और मैं एक चीज राजीव जी आखिरी आपसे कहता हूं, किसी से पंगा ले लीजिएगा, किसी से पंगा ले लीजिएगा, जनता से पंगा मत लीजिएगा। श्रीलंका में पंगा लिया था राष्ट्रपति ने, बर्बाद हो गए, भाग के निकल गए। वही पाकिस्तान में हुआ, आर्मी के कैंट को जला दिया गया। जनता से पंगा मत लीजिए, जनता के विवेक को मत ललकारिए। ये भारत की जनता शांति प्रिय है, गांधी को मानते हैं। अभी तक अगर गोडसे को मानते होते तो बहुत कुछ हो गया होता। हमारे देश की जनता गांधी को मानती है, अहिंसा को मानती है। हम भी जनता से अपील करते हैं अहिंसा का मार्ग न छोड़ें, लेकिन एक सहनशीलता होती है और उसके बाद आपके पड़ोसियों में आग लग रही है, खुश मत होइए, आग यहां तक पहुंच सकती है, वहां की जनता जागी है, भगवान ना करे यहां की जनता उस स्थिति तक पहुंचे और अपने वोट के माध्यम से ऐसी निरंकुश सरकार को हटाए और एक लोकतांत्रिक समाजवादी सरकार हिंदुस्तान में।